Hare Krishna, welcome to your channel The Bay of Law. तो CLAT PG 2025 का exam आ चुका है। अब हम अगर हमारी प्रिपरेशन नहीं हुई होती या हम थोड़ा अंडर कॉन्फिडेंट रहते हैं अपनी प्रिपरेशन को लेके, तो ये क्वेश्चन आता है कि हमें exam देना चाहिए या नहीं देना चाहिए, या फिर बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से हम ये सोचते हैं कि हमें exam देना चाहिए या नहीं देना चाहिए। और ये सबके दिमाग में ही ऑलमोस्ट क्वेश्चन आता है जिन्होंने बहुत अच्छे से नहीं प्रिपेयर किया होता है इसे, या फिर जिन्होंने प्रिपेयर भी किया होता है बट they are under confident, तो उन्हें भी लगता है कि देना चाहिए नहीं देना चाहिए। अब सबसे पहले मैं exam के बारे में बताऊं तो exam होता किस लिए, तो मेजरली इसलिए होता है LLM के लिए होता है, ठीक है। एक साल का LLM होगा और किसी सब्जेक्ट में स्पेशलाइजेशन रहता है। दूसरा PSUs के लिए होता है। अब आपको देना चाहिए या नहीं देना चाहिए ये डिपेंड करता है कि आपका पर्पस क्या है। आप CLAT PG 2025 क्यों देना चाहते थे, जस्ट बिकॉज इट्स ट्रेंडिंग, या फिर आपको सपोज लेट से फॉर एग्जांपल आपको किसी कॉर्पोरेट में जाना है, ठीक है, तो आप चाहते हो किसी कॉर्पोरेट फर्म में जाना है, कॉर्पोरेट में जाना है तो आपको किसी सब्जेक्ट में स्पेशलाइजेशन चाहते हैं, IPR हो गया है ना, किसी भी सब्जेक्ट में आपका स्पेशलाइजेशन चाहिए। दूसरा रीज़न ये हो सकता है आप अकेडमिक्स में जाना चाहते हैं। तीसरा रीज़न ये हो सकता है कि आपको NLU का टैग चाहिए, yes this is one of the reasons, ठीक है। और फोर्थ रीज़न ये हो सकता है कि मे बी आपका प्लान भी है, है ना, कि इन फ्यूचर क्या पता आप कॉर्पोरेट में चले जाओ अगर आपका प्लान ये नहीं होता। फिफ्थ रीज़न है कि कुछ नहीं कर रहे तो ये कर लेते हैं, या फिर आप किसी और चीज़ के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, जैसे मैंने बताया प्लान बी का ही पार्ट मान सकते हैं। और लास्टली ये हो सकता है कि ऐसे ही डिग्री ले लेते हैं, है ना, this is also one of the reason, ठीक है। जब सामने अच्छे से हमें अपॉर्चुनिटीज़ नहीं दिख रही होती है तो हम क्या कोशिश करते हैं कि डिग्रियाँ इकट्ठा कर लें, है ना, तो ये रीजंस हो सकते हैं। तो अगर पर्पस के साथ मेजरली यही पर्पस है, बाकी बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं exam देने का और ना देने का। तो अगर मैं बात करूँ आपको स्पेशलाइजेशन चाहिए, तो स्पेशलाइजेशन की अगर बात करूँ तो हाँ ये exam ज़रूरी है। अगर आपको कॉर्पोरेट वगैरह में जाना है तो ऑब्वियसली ये exam आपको एक्स्ट्रा एज देगा, है ना। आप कोई फर्म ज्वाइन करेंगे तो जिसके पास किसी सब्जेक्ट में स्पेशलाइजेशन होगा उन्हें प्रायोरिटी मिलेगी, undoubtedly this is a fact. मतलब आपको कॉर्पोरेट वगैरह में जाना है तो मेरे हिसाब से exam ज़रूरी है, आपको दे देना चाहिए। मतलब वैसे भी जा सकते हैं बट ऑब्वियसली ये exam आपको एक्स्ट्रा एज देगा, है ना। तो लेकिन अगर आपके बात ध्यान रखना, अगर आप इस पर्पज़ के लिए CLAT PG का exam दे रहे हैं तो आपके मार्क्स बहुत अच्छे होने चाहिए। आपको टीयर वन NLU से ही आपको LLM करना होगा, वरना tier two tier three, I am sorry to say but mostly जितना मैंने सुना है, है ना, जो टीयर टू टीयर थ्री के जो स्टूडेंट्स हैं उनसे इंटरेक्ट करके जितना मैंने सुना है तो कोई बहुत ही अच्छी प्लेसमेंट नहीं है। देयर माइट बी एक्सेप्शंस, लेकिन कोई बहुत अच्छी प्लेसमेंट नहीं है। तो अगर आप प्लेसमेंट वगैरह के लिए करना चाहते हैं तो tier two tier three is not an option, tier one should be a target, ठीक है। और फिर साथ में हमें ये भी चीज़ कंसिडर करनी चाहिए कि टीयर टू टीयर थ्री से कर लेता है, उसका चीज़ें नहीं होती, हम अल्टीमेटली और ज़्यादा डिप्रेस्ड फील करते हैं। एक साल का ही होता है तो ऐसा कोई बहुत तगड़ा एक्सपोजर भी नहीं होता है, है ना। और फ़ी वगैरह, फ़ी स्ट्रक्चर भी एन एल यूज़ का थोड़ा ज़्यादा है, ठीक है। तो पहली चीज़ ये, being in a law school हमें लगता है कि टैग बहुत बड़ी चीज़ होती है, ऐसी चीज़ होती है, बट <laughs> ओवर द टाइम समझ आता है कि हाँ, हमें कुछ ऐसा करना चाहिए जो सब्सटेंशियल हो। Tag is also important, but at least हमारे पास नॉलेज होनी चाहिए, कुछ सब्सटेंस होना चाहिए उस चीज़ में। दूसरी चीज़, अगर आपका प्लान बी है तो मेरा रिकमेंडेशन ये है कि आप जो भी आपका प्लान ए वाला एग्ज़ाम है, अगर उसकी डेट्स आसपास हैं तो आप उसी पे फोकस करिए, इस पे ज़्यादा नहीं फोकस करिए। जब हम प्लान ए प्लान बी करते रहते हैं तो हम डगमग डगमग होते रहते हैं, ठीक है। और अगर आपका जो आपका प्लान ए है उसका एग्ज़ाम आसपास नहीं है तो अब थोड़ा सा टाइम रह रहा है, तो मैं ये कहूँगी कि आप जो है सारा समय दे सकते हैं। अगर आप पूरा टाइम दे सकते हैं तो एक बार अच्छे से कोशिश करिए, क्योंकि लॉ ही तो है, ऐसा कुछ बहुत अलग तो नहीं है, है ना। लॉ है, मे बी आपने पहले पढ़ा होगा, और अगर आप किसी चीज़ किसी और चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो जो मेजर सब्जेक्ट्स हैं वो आपने पढ़े ही होंगे, है ना। तो अभी का जो टाइम है आप थोड़ा इस एग्ज़ाम के टुवर्ड्स डेडिकेट कर दो, मतलब एकदम CLAT PG सेंट्रिक हो जाओ, है ना, तो भी आपका हो सकता है, ऐसा नहीं है कि नहीं हो पाएगा। तीसरी चीज़, अगर आपको अकेडमिक्स में जाना है तो अकेडमिक्स में अगर जाना है तो for that you need not to go in N L U only, है ना। अगर आपको लग रहा है आपकी प्रिपरेशन नहीं है तो आप डी यू से कर सकते हो, मतलब सेंट्रल यूनिवर्सिटी से कर सकते हो, बी एच यू से कर सकते हो। उसके लिए आप सी यू टी पी जी का एग्ज़ाम दे सकते हो, जो कि अभी आया नहीं है, तो आपके पास C U T P G का ऑप्शन है। और अकेडमिक्स के लिए तो यही अच्छा रहता है कि अगर आपका टू ईयर वाला एल एल एम है तो अच्छा रहता है। आ, लेकिन जैसे बहुत सारे मैंने ऐसा कुछ यूनिवर्सिटीज़ का ऐसा है कि वो टू ईयर एल एल एम ही लेते हैं, ठीक है, कुछ स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हैं। और एक और चीज़ ये है कि कॉलेजेस भी जो होते हैं, जो सिलेक्शन कमेटी रहते हैं, दे ऑल्सो नो कि आप कौन से टीयर से हैं एन एल यू में, ठीक है। हमें लगता है एन एल यू का टैग, लेकिन जो सिलेक्शन कमेटी रहती है they are very well aware कि आप कौन से टीयर वाले एन एल यू से, it's tier one, tier two, tier three. तो टीयर वन एन एल यू है तो ठीक है, तो, तो फिर ठीक है, आपको अकेडमिक्स में भी अच्छा ही रहेगा। लेकिन अगर टीयर टू टीयर थ्री है तो कहीं ना कहीं जो है स्पेशली टीयर थ्री है तो, तो कहीं ना कहीं आपके लिए थोड़ा सा सिचुएशन इधर उधर है, है ना। तो उसके लिए बेटर यही रहेगा कि आप अपना डी यू से, बी एच यू से, ऐसी जगहों से करो, ठीक है। फिर अगर आप जस्ट ऐसे ही कर रहे हैं डिग्री के लिए तो, तो कोई सा भी आप कर सकते हैं, चाहे tier one, tier two, tier three, आपका एन एल यू का टैग भी मिल जाएगा। और अगर आपकी प्रिपरेशन नहीं भी है और just for the sake of degree ही आप कर रहे हो या फिर just for the sake of tag कर रहे हो, तो देखो अगर आप ठीक से थोड़ा प्रिपरेशन करोगे ना तो आपको टीयर टू या टीयर थ्री मिल सकता है, है ना। टीयर थ्री तो मिल ही जाएगा अगर आप थोड़ी अच्छे से प्रिपरेशन करो ना। और जैसे कुछ सब्जेक्ट्स हैं वो हम बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, है ना, जूरिस्प्रूडेंस भी आप सबने पढ़ा होगा, कॉन्ट्रैक्ट हो गया, तो ये क्रिमिनल लॉज हो गया, तो ये कुछ चीज़ें जिन पे आप थोड़ा सा ध्यान दोगे ना तो आपको ईजिली मिल सकता है। टीयर वन और पी एस यू का तो नहीं पता, लेकिन ऐसा नहीं है कि अभी का जो समय बचा है उस टाइम में अगर आप चाहो तो आपको टीयर टू टीयर थ्री भी मिल सकता है। ये डिपेंड करता है कि एक्चुअली आपकी प्रिपरेशन पहले की कैसा है, आपका बेस कैसा है। अगर बेस स्ट्रॉन्ग है ना तो मैं तो ये भी कहूँगी कि आपको टीयर वन भी मिल सकता है। लेकिन अगर आपकी बेस भी स्ट्रॉन्ग नहीं है है ना, और आपने बाकी मतलब बाकी कुछ नहीं किया, बेस भी बहुत वीक है, जस्ट एग्जाम में आप पढ़ पढ़ के चले गए, किस तरह पास हो गए हो, तो तो फिर मैं ऐसा नहीं कहूँगी कि एक दो महीने में कुछ बहुत ज़्यादा मतलब मिरेकल हो जाएगा, ऐसा नहीं होगा, है ना। लेकिन कभी भी कुछ भी हो सकता है, अगर आप क्या पता लग के करो तो हो जाएगा, तो डेट्स ऑन यू, है ना। तो ये चीज़ें थी। अब इस हिसाब से आप लोग सोच सकते हो कि आपको करना चाहिए नहीं करना चाहिए। दूसरी चीज़ ये, जब आपका पर्पस क्लियर हो गया तो आपको अपना सिचुएशन देखना है कि आप किस सिचुएशन में हैं अभी, ठीक है, कि आप स्टूडेंट हैं, अभी आपका कॉलेज चल रहा है, या फिर आपने ड्रॉप किया है, या फिर आप किसी और चीज़ की प्रिपरेशन कर रहे हैं, है ना, या फिर बाई डिफ़ॉल्ट आपका जो है ड्रॉप हो चुका है, अब आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हो सकती हैं, ठीक है। तो अगर आप, अभी आप स्टूडेंट हो, है ना, आप कॉलेज में जा रहे हो और इस समय आपके पास थोड़ा डिफिकल्ट सब्जेक्ट है लाइक प्रोसीजरल लॉज या फिर ये सारी चीज़ें, तो मैं कहूँगी कि आप अपने कॉलेज एग्जाम में फोकस करिए। ऐसा भी मत CLAT PG का प्रिपरेशन करने लग जाइए कि कॉलेज में ही फेल हो जाए, तो उधर भी एडमिशन आपका नहीं हो पाएगा। अगर आप CLAT PG क्लियर भी कर लेते हैं तो उधर भी एडमिशन नहीं हो पाएगा। तो इट्स बेटर कि अगर आप कॉलेज का भी कुछ नहीं पढ़ा और आपको लगता है कि आप फेल हो सकते हैं, तो मेरा रिकमेंडेशन यही है, रिकमेंडेशन क्या मैं हाथ जोड़ के कह रही हूँ, कॉलेज का पढ़ लो वरना फेल हो जाओगे तो CLAT PG भी काम का नहीं रहेगा, है ना। तो सबसे पहली चीज़ ये है, CLAT PG भी आई थिंक एक ही साल के लिए वैलिड रहता है, है ना, तो उसका जो स्कोर कार्ड है एक साल के लिए ही वैलिड रहेगा। तो फोकस पहले ये करो कि आप एग्ज़ाम क्लियर कर लो, मतलब कॉलेज वाला जो एग्ज़ाम है उसे पास कर लो, है ना। और अगर लगता है आप कॉलेज वाला एग्ज़ाम कर लोगे, सब्जेक्ट ऐसा डिफिकल्ट नहीं है, है ना, और आप एक दिन पहले पढ़ के पास हो जाते हैं, तो आप यहाँ पे अपना पूरा लक आजमाइए। और दूसरी चीज़, अगर आप, जैसे मैंने बताया कि आप कोई और एग्ज़ाम दे रहे हैं, आपका प्लान बी है, है ना, तो अगर आपका जो एग्ज़ाम है, जो प्लान ए वाला एग्ज़ाम है, वो अगर पास है तो मैं कहूँगी आप उसी पे फोकस करिए, because that was your plan A, है ना। ये तो जब कुछ नहीं बचा तब आप इसे चूज़ कर रहे हो ना, हो जाएगा ये, ठीक है। मतलब अगर प्लान बी है तो प्लान बी थोड़ा बहुत इधर उधर हो सकता है, प्लान ए के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, प्लान बी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ हो सकता है। ये नहीं हो तो आप C C U T P G L L M दे देना। अभी आगे और भी ऑप्शन है चीज़ें करने की, ऐसा नहीं है कि अगर आपको जस्ट कुछ करना ही है, मतलब प्लान ए के अलावा चाहते हो कि कुछ कुछ करते रहो, तो बहुत सारी चीज़ें हैं। ऐसा नहीं है कि उसके लिए CLAT PG ही सिर्फ आप दोगे तो ही कुछ हो पाएगा। तो ये सिचुए आप मतलब आपकी सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है। और अगर आप इसके लिए आप, अगर आपने स्पेसिफिकली इसके लिए ड्रॉप किया है तो प्लीज़ गिव योर मैक्सिमम, है ना, कोशिश करो कि आपकी बेस्ट रैंक आए, है ना, ज़्यादा जितना अच्छे से आप प्रिपेयर कर पाओ, ज़्यादा से ज़्यादा प्रिपरेशन करो, ज़्यादा से ज़्यादा मॉक सॉल्व करो, आप लोग को ये करना चाहिए। तो अब आपको काफ़ी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, है ना। तो ये डिपेंड्स कि क्या पर्पस है आपका और अभी आपके फ़िलहाल में क्या सिचुएशन है।
अब एक और बात ध्यान दो कि सिर्फ अगर आप CLAT PG ही सोच रहे हैं कि एक ऑप्शन है, है ना, कॉलेज के बाद अगर आप कुछ करना चाहते हैं, है ना, तो सोच रहे हो कि सिर्फ CLAT PG एक ऑप्शन है, तो ऐसा नहीं है। देखो बहुत सारे एग्जाम्स हैं, जैसे अभी C T P G L L M भी होने वाला है, तो आप एल एल एम का एग्ज़ाम दे सकते हैं, है ना, उधर तो आप उधर उसके थ्रू भी एल एल एम कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद फिर जो I L I होता है वो मेरिट बेसिस पर द सिलेक्शन होता है। I L I में बहुत सारे तरीके के डिप्लोमाज होते हैं, ठीक है, आप डिप्लोमाज ले सकते हो। करेंटली अभी मुझे याद नहीं आ रहा कितने तरीके के, लेकिन जो थोड़े ट्रेंडिंग टॉपिक है आप उसमें जाके अपना डिप्लोमा ले सकते हैं। फिर आप तीसरी चीज़ ये कर सकते हो कि और भी जो कॉलेजेस हैं, नॉट ओनली दिस, जैसे टिस हो गया, ऐसे करके आपको बहुत सारे कॉलेजेस होंगे, ठीक है, वहाँ भी वो भी आप देख सकते हो, वहाँ भी बहुत अच्छा है, वहाँ भी आप एडमिशन ले सकते हो अगर एल एल एम ही करना है तो। तो मतलब कहने का मतलब ये है कि ऑप्शंस बहुत सारे हैं, एग्ज़ाम्स भी बहुत सारे हैं, अगर जस्ट आपको एल एल एम भी करना है, I L I से भी एल एल एम है, आप वो भी देख सकते हो, है ना। तो बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, है ना, आप जस्ट चेक करते रहो, थोड़ा सा विजिलेंट रहो तो हो जाएगा। ऐसा नहीं है कि सिर्फ CLAT PG ही एक लास्ट रिजॉर्ट है। और अगर आपको, हाँ, अगर आपका ड्रीम है कि आपको, आपको एन एल यू बेंगलोर में ही जाना है, ये सारी चीज़ें करनी है, तो देखो उसका अल्टरनेटिव तो नहीं है, लेकिन आपको जस्ट ऐसे ही करना है तो उसका अल्टरनेटिव है, आप उसकी चिंता मत करिए, आप अपने कॉलेज के एग्जाम पर फोकस करिए या फिर जो आपका प्लान ए है। और अगर आपने पढ़ रखा है ना, तो इस वीडियो के बातों में मत आओ जो वीडियो में बोली गई, आपने पढ़ा है तो आपका बेस्ट रिजल्ट आना चाहिए, एकदम अच्छे से इस पेपर को देना है, ठीक है, आपके बहुत अच्छे मार्क्स आने चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा नंबर आने चाहिए अगर आपने इसी के लिए किया है तो, है ना। अगर आपकी प्रिपरेशन हो चुकी है तो ये अंडर कॉन्फिडेंट मत फील करो कि अरे मेरी प्रिपरेशन नहीं हुई, इतने सारे बच्चे जिन्होंने इतने समय तक ड्रॉप किया है, मैंने तो सिर्फ तीन चार महीने ही पढ़ा है, क्या मेरा हो जाएगा? अरे कोई बात नहीं, हमें बस एक सीट चाहिए, है ना, बाकी सब चीज़ें मत देखो, हो जाएगा, है ना। कि एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं हम भीड़ देख के घबरा जाते हैं, no, you have done enough. अपने प्रिपरेशन पे कॉन्फिडेंस रखो, जहाँ अंडर कॉन्फिडेंट हुए वो रिफ्लेक्ट होगा आपके पेपर में, अब मार्क्स इधर उधर हो जाएंगे, क्या फ़ायदा इतनी मेहनत करके, है ना। अगर आपने इसके लिए प्रिपेयर किया है तो प्लीज़ प्लीज़ बहुत बहुत ध्यान रखिए अपना, है ना। किसी भी वीडियो, किसी भी इन सब चीज़ों में बातें मत आओ, अच्छे से अपना मॉक सॉल्व करो, अच्छे से अपनी प्रिपरेशन करो, एकदम बढ़िया से करो, है ना, एकदम बढ़िया प्रिपरेशन होनी चाहिए आपकी। अब तो आपको मॉक सॉल्व करते रहना चाहिए, करते रहना चाहिए, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करो और अंडर कॉन्फिडेंट मत फील करो। लग रहा है कि फ्रेंड्स वगैरह से बात करके आप अंडर कॉन्फिडेंट फील कर रहे हैं तो आपकी प्रिपरेशन भी हैम्पर होगी, तो उन सब चीज़ों को थोड़ा सा अवॉइड करिए, ठीक है। सो, बाकी आपको किसी भी तरीके का कोई डाउट होता है so you can definitely mention the comment box. I feel like sharing this because मेरे पास uh, कुछ स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने मुझसे बात पूछी, और जब मैं भी uh, मैं भी जब CLAT PG का एग्ज़ाम दे रही थी तो मैं भी कॉलेज में थी, uh, मेरा भी एग्ज़ाम था और उस समय मुझे प्रोसीजरल लॉज का एग्ज़ाम देना था, तो यही था कि मतलब इतना प्रिपरेशन नहीं था, तो फिर ऐसा लग रहा था कि देना चाहिए नहीं देना चाहिए, है ना। तो अगर आपने फॉर्म भर दिया है, ठीक है, चलो आपकी कोई प्रिपरेशन नहीं है, मैं मान रही हूँ, है ना, आप प्रिपेयर भी नहीं कर रहे, तो at least just appear for the sake of appearing, इतना मत लोड लो, है ना। पेपर देने के लिए दे देना, अगर आपका कॉलेज का एग्ज़ाम है, है ना, फिर आपका कोई और प्लान वाला एग्ज़ाम है या कोई और प्रिपरेशन कर रहे हो, उसे करो। जब अगर आपने फॉर्म फिल कर दिया तो just for the sake of appearing आराम से जाओ, पेपर दे के आ जाओ। म-, मत देखो आसपास कितने लोग हैं, किसकी कितनी प्रिपरेशन है, मुझे नहीं मतलब, मैं आई एम हेयर, है ना। म, जितना मुझे आता है मुझसे लॉ पूछा जाएगा, जितना मैंने पढ़ा है, जितने मेरे दिमाग में भी करेंटली है, मैं आंसर कर दूंगा, दैट्स इट, है ना। हमें ऐसा नहीं सोचना चाहिए। हमारे दिमाग में वो चीज़ें होती हैं, हमने पढ़ रखी होती है, लेकिन हम डर जाते हैं, नंबर ऑफ चीज़ें दिमाग में चल रही होती है तो हम उसे रिटेन नहीं कर पाते। अच्छे से एकदम पेपर दो, ठीक है। So thank you for watching this video. Hare Krishna.
Video तो एंड हो चुकी है, पर आप हमसे कनेक्ट कर सकते हैं हमारे इंस्टा आईडी पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए हमें सब्सक्राइब करें। हरे कृष्णा।